What is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है Shivam and let's look at the cryptocurrency markets. Now first of all यहाँ पे एक रिलीफ यहाँ पे हमें मार्केट में देखने को मिल रहा है एंड ना ही सिर्फ क्रिप्टो की मार्केट में ये रिलीफ है, हम अगर फ्यूचर्स खोलें स्टॉक मार्केट्स का तो वहाँ पे भी हमें रिलीफ देखने को मिला है। एंड ओवरऑल जो वर्ल्ड इकोनॉमिक मार्केट्स हैं थोड़ा सा यहाँ रिलीफ है because people are getting used to जो भी चीज़ें हो रही हैं। एंड यूजुअली ऐसा ही होता है, अगर मान लो छः इंटरेस्ट रेट हाइक आने हैं तो तीन के बाद उनका असर होना थोड़ा कम हो जाता है बिकॉज लोग समझ जाते हैं, एज वेल एज लोग जो मार्केट है ना वो उसको प्राइस इन कर देते हैं, जिसको बोलते हैं ना प्राइस्ड इन। मतलब मार्केट को पहले ही मार्केट ने बोल लिया हाँ भाई ये तो आना ही है, पहली प्राइस गिरा के रखो, पहले ही दिमाग में लगा के रख लो। तो वो एक चीज़ होती होती है ऐसे मार्केट्स में। तो विद दैट बीइंग सेड हम मल्टीपल चीज़ों की बात करेंगे including bitcoin. Is bitcoin dead, right? इसमें पहले मैं, इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, एक चीज़ है, आप में से कुछ लोग जो है पूछ रहे थे कि ये मार्केट कभी अप जाएगी भी या नहीं। मैं जो लॉस में हूँ, बिटकॉइन होल्ड कर रहा हूँ, मैं तीस चालीस परसेंट लॉस में हूँ, मैंने थोड़ा हाई पे लिया था, इथीरियम होल्ड कर रहा हूँ तीस चालीस परसेंट पचास परसेंट लॉस पे हूँ, मैं क्या करूँ? So first of all guys, यहाँ पे एक चीज़ हमें रियलाइज़ करनी है कि दुनिया में बहुत सारे बेयर मार्केट आए और गए, बहुत सारे बुल मार्केट आए और गए, वॉर आई और गई। ये मैं हर वीडियो में दोहरा रहा हूँ और आज भी दोहराना चाहता हूँ। ऐसा ही होगा, दिन है तो रात होगी, रात है तो दिन होगा, ऐसा होना ही होना है। इनके बिना जो है मार्केट्स चल नहीं सकती। नाउ अगर आप एक इंटरेस्टिंग चीज़ देखना चाहें तो मैं आपको एक वीडियो रिकमेंड करना चाहूँगा। मैंने आप लोगों को एक्चुअली एक बुक रिकमेंड की थी, मास्टरिंग द मार्केट साइकिल नाम की, हावर्ड मार्क्स की तरफ से, राइट। तो आप एक चीज़ नोटिस करें, आ, मैं यहाँ ये वीडियो बता देता हूँ, मास्टरिंग द मार्केट साइकिल आप सर्च करेंगे तो ये समरी है इस बुक की। ये आप ज़रूर वीडियो देखें, पंद्रह मिनट का वीडियो है, स्वीडिश इन्वेस्टर बहुत ही अच्छा चैनल है। आप देखो मैंने यहाँ से पूरा देख रखा है वीडियो, तो बहुत ही अच्छा ये वीडियो है। एंड ये इससे आपको पता लगेगा हम मार्केट साइकिल के कौन से पड़ाव पे हैं एंड इसके बाद कौन सा पड़ाव आना है। एंड आप खुद भी समझ पाएंगे कि यार कितना टाइम लगेगा, कितना, किस तरह से आपको सोचना चाहिए, किस तरह से आपको उसमें मूव करना चाहिए। तो ये एक मेरी आज की आपके लिए स्पेशल रिकमेंडेशन होगी। चलिए देखते हैं मार्केट में जो क्या चल रहा है, फिर हम आएंगे टेक्निकल साइड पे भी। तो crypto fear and greed index की अगर गाइज यहाँ पे बात करें तो हम लिटरली एक्सट्रीम फियर में हैं। कल भी एक्सट्रीम फियर में थे, पिछला हफ्ता भी एक्सट्रीम फियर में थे। इनफैक्ट हम अगर ये फियर एंड ग्रीड इंडेक्स देखें तो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स छः पे गया है, जो कि एक ऑल टाइम लो बन जाता है यहाँ पे। हालांकि फियर एंड ग्रीड इंडेक्स इतना टाइम रहा नहीं है दुनिया में, बट छः पे लास्ट वीक में ये टच किया है, जो कि ऑल टाइम लो है। मतलब लोग इतना डरे हुए हैं क्रिप्टो मार्केट में। एंड यूजुअली जब लोग डरे होते हैं, they are great periods to DCA and SIP in general for long period of time in strong projects. यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स अभी भी रिस्क अपना बनाए हुए हैं क्योंकि हमें जो है कैपिचुलेशन मेरे हिसाब से अभी भी देखने को नहीं मिली है। नाउ मूविंग ऑन टू दो तीन very quick items. Pro shares, ये प्रो शेयर्स का एक मैं सेमीकंडक्टर ईटीएफ यूज़ करता हूँ। इन्होंने एक ईटीएफ निकाल दिया है बिटकॉइन को शॉर्ट करने का। तो ये बिटकॉइन के फ्यूचर्स को आप यहाँ पे शॉर्ट ट्रैक करेगा, ये वहाँ से आप शॉर्ट कर सकते हो। तो उन्होंने बोला कि हाँ, जैसे पता लगा है कि बिटकॉइन जो है ड्रॉप कर सकता है वैल्यू में। BT affords investors who believe that Bitcoin will drop. जो आप में से बहुत सारे लोग हैं जो चैनल पे आके कमेंट करते हैं कि बिटकॉइन जीरो जा रहा है, लोगों को बहकाओ मत। आप इस ईटीएफ में अपना पैसा लगा के पैसा बना सकते हो अगर आप इतने ही श्योर हो कि बिटकॉइन जीरो जा रहा है तो। With an opportunity to potentially profit और hedge their crypto currency holdings. अब मैं ये आर्टिकल क्यों शेयर कर रहा हूँ, इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ यहाँ लिखी है, हेज देयर क्रिप्टो होल्डिंग्स। अगर आप बिटकॉइन होल्ड कर रहे हो या आप ऑल्ट कॉइन्स होल्ड कर रहे हो और मार्केट डाउन जा रही है तो आप इस ईटीएफ में पैसा लगा के अपना क्रिप्टो हेज कर सकते हो। मतलब डाउन गया तो भी आपको थोड़ा सा प्रॉफिट हो जाएगा, अप गया तो प्रॉफिट होगा ही होगा। तो इसलिए बहुत सारे आपको बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स दिखेंगे, वो हमेशा हेज करते हैं। And this, this was an interesting point कि उन्होंने ऐसा यहाँ पे कोट किया है, तो आई थॉट ये आपके साथ शेयर किया जाए। अब ये बीटी जो इसका सिंबल होगा, बीटी, बी I T I, ये हम I am guessing I N D money वगैरह पे आ जाएगा। Supposedly delivers inverse of the performance of S&P CME Bitcoin Futures Index. अब ये चीज़ याद रखें, ये फ्यूचर इंडेक्स का इनवर्स हमें यहाँ पे देता है। This is not exactly shorting the real Bitcoin, ठीक है, आ, हम फ्यूचर्स को शॉर्ट कर रहे हैं या फ्यूचर्स के इनवर्स वाले में जा रहे हैं। नंबर दो, सेल्सियस ने 10 मिलियन डाई है कंपाउंड को आज दिया है। सो सेल्सियस में काफ़ी लोग हैं, मेरा खुद का पैसा सेल्सियस में लॉक्ड है at this point. Now Celsius ने 10 मिलियन का रीपेमेंट किया है कंपाउंड फाइनेंस वालों को, आज 10 मिलियन डाई उन्होंने यहाँ पे दे दिए हैं। इसके अगेंस्ट उन्होंने ऑफ कोर्स ऑलरेडी उन्होंने 166 कॉम्प टोकन्स भी कलेक्ट किए हैं। इसके अलावा सेल्सियस ने 53.6 मिलियन डाई जो है ओएसिस प्रोटोकॉल को दिए हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे डीफाई प्लेटफॉर्म्स में वो लोग थे और धीरे-धीरे उनको क्लियर कर रहे हैं। ऑफ कोर्स इसका फंडा यही है कि वो सारे पोजीशंस अपने क्लियर कर ले, लिक्विडिटी अरेंज कर लें और जिन जिन लोगों के पैसे अटके हैं उनको यहाँ पे पैसे वापस पहुँचाने जाए। नाउ फॉर एग्जाम्पल, एक बहुत अच्छा यहाँ पे एग्जाम्पल लेना, वीक ऑफ मे 6 कंपनी को 397 मिलियन इनफ्लोज आए थे, मतलब 397 मिलियन डॉलर्स इस हफ्ते में इनके पास आया था कि रख लो अपने पास। 1 बिलियन डॉलर का आउटफ्लो आया था। अब ये काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी हो जाता है इन लोगों को मैनेज कर पाना। तो लेट्स सी कि सेल्सियस इसको कैसे मैनेज करता है। एडिशनली यहाँ पे बहुत सारी इन्वेस्टिगेशंस ओपन हो गई हैं सेल्सियस पे, and with that investigations of course इसलिए हमें सेल्सियस वालों की तरफ से ज़्यादा कुछ इनपुट भी देखने को मिल नहीं पा रहा है। आप लोगों ने नोटिस किया होगा उन्होंने एक ए एम ए शेड्यूल करके कैंसिल कर दिया था, सेइंग कि उनकी लीगल टीम मना कर रही है। आ, तो दिस इज़ दैट.
Last before we move to Bitcoin dead and technical analysis, Terraform के स्टाफ को जो है साउथ कोरिया अभी लीव करने को मना कर दिया गया है, उन लोगों को बैन लग गए हैं। यहाँ पे उसने डैनियल होंग है वो न्यूयॉर्क आने वाला था, तो उसने यहाँ पे बताया कि हम लोगों को जो है एक्स टेरा एम्प्लॉयज़ जो हैं उन पे सब पे ट्रैवल बैन लग गया है, वो कोरिया छोड़ के कहीं अभी जा नहीं सकते क्योंकि इन्वेस्टिगेशन चल रही है। The Korean government imposed an exit ban for all Terra Money employees today. हालांकि बहुत सारे टेरा मनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको कुछ बेचारे लोगों को कुछ पता भी नहीं होगा कि क्या हुआ, क्या चल रहा है, किसने क्या गड़बड़ की, बट वो लोग अब यहाँ पे फंसेंगे and they are going to be a part of an investigation. और वो ये जब क्लियर होती है तब हमें और भी बहुत सारी चीज़ें सामने देखने को मिलेंगी एंड पता लग देखते हैं क्या होता है यहाँ पे, पता चलेगा। Last before I move to technical analysis which is Bitcoin dead, right, ये जो आज का मेन टॉपिक मैं यहाँ पे पिक कर रहा हूँ। Google searches hit a new all time high, literally all time high Google searches for Bitcoin dead जो है 18 जून यानी कि फ्राइडे को हाईएस्ट आए हैं गूगल में। ये आप अगर नोटिस करो तो 2018 के पहले के क्रैश में, हर क्रैश में हमें बिटकॉइन डेड, बिटकॉइन डेड के सर्चेज हैं जो बहुत अप जाते नज़र आते हैं। ये वीकेंड वो सबके सामने आप ये पुराना जितना देखो, ये खोल लो जितना पुराने क्रैशेस के टाइम का है, जब मई क्रैश आया था लास्ट टाइम, ये सब के बाद अभी देखो कहाँ हम नेक्स्ट लेवल पे हैं। यहाँ पे गूगल सर्च रिजल्ट जो है दे रिफ्लेक्ट पीक एंग्जाइटी, यानी कि लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे टेंशन में हैं फॉर क्रिप्टो करेंसी मार्केट्स। यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेल ऑफ देखने को मिले, जिसका आज हम यहाँ पे थोड़ा सा रिलीफ यहाँ पे देख रहे हैं। Bitcoin's downward spiral now in its seventh month, by the way, may have been triggered by Federal Reserve's massive shift in policy. Yes, of course, यहाँ पे लोग रिस्क ऑफ होने लगे हैं, तो ऑफ कोर्स। एंड एक बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग चीज़, बहुत सारे जो क्रिप्टो में पुराने लोग हैं वो बोले Bitcoin supposedly died 45 times in 21 alone, 2021 alone, and this is true. ये हमेशा ऐसा ही रहता है। देखो एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ कि एक अपने एसेट से आप प्यार में मत पड़ जाओ, बिकॉज अगर हम अपने एसेट से प्यार में पड़ जाएंगे ना तो हम रैशनली चीज़ों को देखना बंद कर देंगे और इमोशनली देखना स्टार्ट कर देंगे। एंड जैसे हम उसको इमोशनली देखना स्टार्ट करेंगे यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगा। इसलिए जब भी मैं मैं आप लोगों को बोलता हूँ स्टॉक मार्केट भी एक्सप्लोर किया करो, जब भी मैं ऐसी बात बोलता हूँ कोई ना कोई कॉमेंट में मुझे गाली निकाली देता है, अबे तू ऐसा है, तू ऐसा है, ठीक है, आप समझ लो बीच बीच में जो भी वर्ड आप डालना चाहते हो, तू ऐसा है, तू ये है, तू वो है, तू लोगों को वो कर रहा है, क्रिप्टो में होने के बाद तू स्टॉक मार्केट को प्रमोट करता है। ये कोई कंपटीशन नहीं है गाइस। हम आप पैसा बनाने हो यहाँ, मैं पैसा बनाने हूँ, तीसरा बंदा पैसा बनाने, सब लोग पैसा बनाने आए हैं। एंड पैसा बनाने का एक रूल बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हमें पैसा खोना नहीं है, एंड इसलिए डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। सो डोमिनेंस की बात करें तो डोमिनेंस यहाँ पे अटक गई है, जिसके ऊपर मैंने कल के वीडियो में दो मिनट लगाए थे, एंड दैट इज़ बिकॉज यहाँ पे जो पैसा है बिटकॉइन ऑल्ट कॉइन से निकल कर स्टेबल कॉइन्स में जा रहा है। आप नोटिस करो पहले पंद्रह के अंदर चार स्टेबल कॉइन्स आ गए हैं, डाई आ गया है, बाइनेंस यूएसडी आ गया है, यूएसडीसी आ गया है और यूएसडीटी आ गया है। अब ये चार में से कौन से स्टेबल कॉइन को होल्ड करना चाहिए? मैं पर्सनली यूएसडीसी है। आप में से काफ़ी सारे लोग पूछते हैं टेदर सेफ है क्या? टेदर वाले बहुत कुछ कोशिश कर रहे हैं लोगों को बताने की कि वो सेफ है, but at this point to I will be very honest, Tether थोड़ा ट्रिकी हो जाता है मुझे। मैं USDC होल्ड करता हूँ। अगर मुझे कुछ चल रहा है, जैसे मेरा DCA चल रहा है या मेरा कोई SIP चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली अगर मुझे कोई USDC का ऑप्शन नहीं है तो मैं उतना पैसा टेदर में मूव कर लेता हूँ और बाकी का सारा USDC में होल्ड करता हूँ। हालांकि अगर हम यहाँ पे मार्केट कैप की बात करें तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस अब रहा नहीं है। तो ये दो चीज़ें मैं आपके साथ यहाँ शेयर करना चाहता था। Now let's look at the TA. TA में तो वही है, ये देखो लेवल्स तो ज़्यादा कुछ अभी चेंज हो नहीं रहे हैं क्योंकि मार्केट में ऐसा कुछ शिफ्ट आया नहीं है। यहाँ पे वही सत्रह, साढ़े सोलह, साढ़े सत्रह, वही अपना तेरह, चौदह और वही बारह वहीं का वहीं है, बिकॉज मार्केट अभी मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन अभी भी इंप्रूव नहीं हुई है। हालांकि हमें रिलीफ देखने को मिल गया है, फोर आवर चार्ट में हम ट्वेंटी एम ए के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं। डेली चार्ट में अगर हम नोटिस करें तो हमारा जो ट्वेंटी एम ए है वो धीरे धीरे नीचे आता रहा, जा रहा है और हमें यहाँ पे दबाना स्टार्ट कर सकता है। एक्सपेक्टेड क्या है अभी बिटकॉइन से? एक्सपेक्टेड ये चीज़ है, मैं आपको यहाँ बता देता हूँ फटाफट। बिटकॉइन से एक्सपेक्टेड है गाइज कि हम जो है अप्रॉक्सीमेटली ये सत्रह हज़ार से इक्कीस हज़ार, इक्कीस हज़ार is is suppose to be a very very strong resistance. तो ये जो सत्रह हज़ार से इक्कीस हज़ार के आसपास का रेंज है, इसमें हम यहाँ पे अक्यूमुलेट कर सकते हैं आने वाले कुछ महीने। इसमें क्या इसका मतलब है हमें एक फ्लैश क्रैश या हमें प्राइस डाउनवर्ड जाता नहीं दिख सकता? नहीं, ऐसा नहीं है, वो भी हो सकता है, but from how the market is going to play it seems like कि हमें अक्यूमुलेशन जोन तो मिलेगा ही, हम डंप खाएंगे और एक अक्यूमुलेशन जोन हमें देखने को मिलेगा ही, बिकॉज लंबे महीनों महीनों के एक सिमिलर रेंज में अक्यूमुलेशन जोन जो होते हैं ना गाइस, वो जोन्स ही जो है वो मार्केट को आगे लेकर जाते हैं बुलिश साइड पे, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर आप हम यहाँ पे एक अक्यूमुलेशन जोन बनाते हैं तो आप यहाँ पे एक बेयर फ्लैग पैटर्न दोबारा नोटिस कर पाएंगे। ना बहुत बार है यार टीए के पैटर्न्स काम नहीं करते हैं, ये भी प्रोबेबिलिटी वाले पैटर्न्स होते हैं, बट अभी पास्ट में काम किया है, आप नोटिस करो, राइट। तो सेम हमें अगर यहाँ पे अक्यूमुलेशन देखने को मिलता है आने वाले कुछ टाइम, तो यहाँ पे बनता ही है कि हम लोअर रेंज भी यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली देखेंगे। और अगर आप दो तीन पैटर्न पीटर्न लगा लो तो आपको मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं जहाँ पे आपको <laughs> नीचे जा रहा है वाला मिल जाएगा, और दो तीन पैटर्न लगा लो जहाँ पे आपको ऊपर वाला भी मिल जाएगा। बट हमें यहाँ पे मैक्रो पूरी दुनिया की मार्केट का सेंटीमेंट पे ध्यान रखना है और वो अभी भी वीक है, तो most probably best case scenario is accumulation, ठीक है, and worst case scenario is कि हम यहाँ पे एक फटाफट सा डंप ले लें। तो let's see how markets pan out. Unfortunately ये तो किसी को गारंटी से पता नहीं होता कि कैसे मार्केट्स प्ले आउट करेंगी, but this is the current situation. Ethereum की बात करें तो इथीरियम काफ़ी वीक पड़ रहा था टू बी ऑनेस्ट, हम काफ़ी लो रेंज जो है इथीरियम की अभी एक्सपीरियंस करके आ गए हैं, ग्यारह सौ डॉलर के ऊपर आ गया है। मैंने तो मतलब सोचा भी नहीं था कि हमें लिटरली दो हज़ार बाईस में ग्यारह सौ पे इथीरियम देखने को मिलेगा, बट मिल रहा है। एंड इसमें एक चीज़ और इथीरियम में आए, उनका मर्ज का जो टेस्टनेट है गाइस वो अभी पुश हो गया है। They are going to try it out. Trial merge यहाँ पे किया जाएगा टेस्ट नेट पे, वो अच्छा करेगा तो फिर आगे का देखते हैं। अभी के लिए प्लान जो था जुलाई अगस्त के बाद का ही है, तो आने वाले कुछ टाइम में हमें इथीरियम में भी पुश देखने को मिल सकता है। एंड यहाँ पे इथीरियम की तरफ बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस की नज़र है, मैं आपको पहले ही बता दूँ। एंड उनकी किस तरफ से नज़र है कि इथीरियम प्रूफ ऑफ स्टेक हो जाएगा, इथीरियम ऑलमोस्ट डिफ्लेशनरी हो जाएगा, जो उनको मेन होता है ना यार इन्फ्लेशन बीट करनी है, ऑलमोस्ट डिफ्लेशनरी हो जाएगा। तीसरा इज इथीरियम की जो यूटिलिटी है in terms of smart contract platform वो ऑलरेडी ज़्यादा है, तो लोग इथीरियम को थोड़ा ज़्यादा यूटिलिटी वाला की तरह बिलीव करते हैं। बिटकॉइन बिटकॉइन को स्टोर ऑफ वैल्यू बोलते हैं लोग, एंड इथीरियम को जो है एक यूटिलिटी प्लेटफॉर्म बोलते हैं। अब उसमें अगर जो इथीरियम का सप्लाई का साइड टाइट हो जाएगा उससे थोड़ा सा बुलिश हो सकते हैं। दूसरा है इथीरियम प्रूफ ऑफ स्टेक होने से बहुत सारे इंस्टीट्यूशन जिनको ईएसजी यानी कि एनवायरमेंटल जो लॉज के अगेंस्ट जाकर वो बिटकॉइन खरीद नहीं पा रहे हैं, they might be very much interested in Ethereum. अब मुझे क्या नहीं पता है ये मैं आपको बता देता हूँ कि इस तरह की मार्केट में क्या वो इथीरियम जैसे रिस्की एसेट में पैसा डालना चाहेंगे या वो लोग वेट करेंगे ट्रेंड रिवर्सल का। सो, बहुत सारे बड़े बड़े लोग भी बहुत सारे बड़े लोग एक अच्छी एंट्री ले लेते हैं, but then for the second entry they wait for a confirmed reversal, यानी कि कंफर्म्ड बॉटम। अभी कंफर्म्ड बॉटम क्या है अभी वो देखते हैं। आई डू बिलीव कि सत्रह पाँच सौ डेफिनेटली कंफर्म्ड बॉटम नहीं है, जस्ट बिकॉज मैक्रो कंडीशंस अभी सॉल्व हुई नहीं है। तो ये है मेरा आज का व्यू पॉइंट। अगर आपको ये अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक बटन पे मुक्का मारें एंड चैनल पे जो है सब्सक्राइब करना मत भूलें। मैं आप लोगों को मिलता हूँ अगले वीडियो में। होप आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। एज ऑलवेज चैनल पर सब्सक्राइब रहें, घंटी का आइकॉन दबा दें ताकि आपको पता चले जब भी मैं ये वाले वीडियोस आपके लिए बनाता हूँ। Guys this is Shivam signing off, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।